हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून। मैं निर्भय सर एक बार फिर से आप लोग सभी का हम अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म EduFiber पे वेलकम करते हैं, स्वागत करते हैं। तो मेरे दोस्त, मेरे बिहार के युवा नौजवान साथी जो बिहार में शिक्षक बनने की सपना को लेकर अपनी तैयारी को स्टार्ट किए थे, उनके लिए बेहद ही खुशखबरी का पल आ चुका है। बिहार सरकार ने bpsc के माध्यम से ये बता दिया है कि एग्जाम कब होगी। आप लोग को पता होगा क्योंकि आप लोग न्यूज़ से जुड़े होते हो। हालांकि मैं आप लोग को बेहतरीन तरीके से बताने आया हूं, समझाने आया हूं कि एग्जामिनेशन कब होने वाली है, कौन-कौन सी पाली में होने वाली है, एग्जामिनेशन कौन-कौन सा डेट में हो रहा है। अच्छा, साथ ही साथ आपको ये बता रहे हैं कि इंफॉर्मेशन के माध्यम से कि परीक्षा केंद्र में कितने बजे पहुंचना है, कितने तरह का आपके साथ जांच होगी, उसके बाद आपको परीक्षा केंद्र में एंट्री करवाई जाएगी। सारा कुछ डिटेल्स के साथ आपके पास मैं रखने वाला हूं। आराम से, प्यार से, इज्जत के साथ सुनिएगा, समझिएगा, ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत परेशानी केंद्र के बाहर और केंद्र के अंदर ना हो। आइए सीखते हैं और समझते हैं। साफ साफ है ना, एक देखिए क्या लिखा हुआ है, एक घंटे पहले तक ही मिलेगा केंद्र में प्रवेश। अगर आप बिहार में शिक्षक परीक्षा देने जा रहे हैं तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि परीक्षा केंद्र में एंट्री हमारे कितने घंटे पहले होगी। तो साफ साफ ये लिखा हुआ है कि परीक्षा केंद्र में अगर परीक्षा देने जा रहे हैं तो एक घंटे पहले आपको परीक्षा केंद्र के पास पहुंच जाना होगा। आगे क्या बताया गया है कि तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति भर्ती परीक्षा पंद्रह व सोलह मार्च को निर्धारित है। जी हाँ, ये जो एग्जाम होने वाली है bihar shikshak bharti का टीयर थ्री का, ये पंद्रह मार्च और सोलह मार्च को निर्धारित की गई है। अभ्यर्थी सात मार्च से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, यानी आज सात मार्च है, आज से आप अपना bihar shikshak bharti का टीयर थ्री का एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड को डाउनलोड भी कर सकते हैं। ठीक है, जिले, इसमें जिले का नाम अंकित होगा। अभ्यर्थियों को पहले ही परीक्षा का जिला आवंटित कर दिया गया है। जी हाँ, आप लोग को पहले ही जिला का जो इंफॉर्मेशन है वो दे दिया गया है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या लिखा हुआ है। परीक्षा कोड की जानकारी बारह मार्च को मिलेगी। हाँ, परीक्षा कोड का जानकारी जो है वो आपको बारह मार्च को दिया जाएगा। परीक्षा समाप्ति के बाद ओएमआर सीट सील कराने के बाद ही परीक्षा केंद्र से बाहर अभ्यर्थियों को आना है। जैसे एग्जामिनेशन खत्म हो गई, एग्जामिनेशन खत्म हो गई तो तुरंत बाहर नहीं आना है, एग्जामिनेशन खत्म हो जाएगा, फिर आपका OMR sheet, question bank, question paper सबको ले लिया जाएगा और उसके बाद उसको सील कर लिया जाएगा। फिर सील करने के बाद आपको सेंटर से छोड़ा जाएगा। ठीक है, तो ध्यान देना ये सब बात पे।
नेक्स्ट, ठीक है, परीक्षा सूबे के 26 जिलों में आयोजित की जाएगी। ये बिहार में जो परीक्षा होने वाली है वो टोटल 26 जिला में परीक्षा होने वाला है। आयोग की ओर से परीक्षा की तैयारी जो है वो शुरू कर दी गई है, यानी कि पूरी ही जोर शोर से बिहार सरकार इस परीक्षा को लेने के लिए क्या है, उत्सुक है। ठीक है, आयोग की आयोग की से जारी निर्देश के अनुसार अभ्यर्थियों की परीक्षा केंद्र में एक घंटा पहले प्रवेश करना होगा। लीजिए, आयोग ने यह साफ साफ कह दिया है कि परीक्षा केंद्र में अभ्यर्थियों को एक घंटा पहले ही प्रवेश करना होगा, ताकि वो एक घंटा में आपको पूरी तरीका से चेक कर ले कि किसी प्रकार का कोई चीट फंड कोई चीज लेकर तो आप एंट्री नहीं कर रहे हैं, है ना, कैलकुलेटर, मोबाइल, है ना, वॉच लेके तो एंट्री नहीं कर रहे, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट लेकर तो एंट्री नहीं कर रहे हैं। ये सब जांच करने के लिए परीक्षा केंद्र पे आपको एक घंटा पहले ही एंट्री करवा लिया जाएगा। विलंब से आने वाले अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। अगर आप लेट से आते हैं, है ना, तो आपको परीक्षा केंद्र में एंट्री करने नहीं दिया जाएगा। वो पहले ही नोटिस के माध्यम से आप लोग को इंफॉर्मेशन दे चुका है कि भाई एक घंटा पहले ही क्या कीजिए, आप आ जाइए, ठीक है ना। पंद्रह मार्च को दो पालियों में परीक्षा आयोजित की जाएगी, यानी जो पंद्रह मार्च को जो परीक्षा होने वाला है वो आपको दो पालियों में करवाया जाएगा, ठीक है ना। आइए, प्रथम पाली की बात की गई है। प्रथम जो पाली है वो प्रथम पाली की परीक्षा जो है वो साढ़े नौ बजे से बारह बजे तक होगी। जो फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम होगा वो साढ़े नौ बजे से बारह बजे तक होगी। वहीं दूसरी पाली की जो परीक्षा होगी वो ढाई बजे से पांच बजे तक होगी। आयोग के सचिव रवि भूषण ने बताया है कि लगभग साढ़े चार सौ परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा आयोजित की जाएगी। यानी बिहार में बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा टीयर थ्री को लेने के लिए टोटल साढ़े चार सौ सेंटर बनाए गए हैं। इसके अलावा अभ्यर्थियों की जांच तीन स्तर पर की जाएगी। यस, यानी परीक्षा केंद्र में घुसने से पहले रूम में, जिस रूम में आपकी एग्जामिनेशन ली जाएगी उस रूम में एंट्री करने से पहले आपको तीन प्रकार का चेक करेगा। सबसे पहला तो आपको बायोमेट्रिक्स करवाया जाएगा, उसके बाद तरह तरह का दो और चेक करवाएंगे, उसके बाद आपको परीक्षा सेंटर के अंदर आपको घुसवाया जाएगा जहां पर आप परीक्षा देंगे। कई अन्य तरह के जांच होगी, इसके बाद ही परीक्षा में प्रवेश मिलेगा। अब आइए, एक और नोटिफिकेशन दिया उन्होंने, एक और नोटिफिकेशन के माध्यम से क्या कहा है जरा सा ये भी सुना देते हैं आपको। देखिए क्या कहा है, जरा प्यार से सुनिएगा, ये तो बहुत बड़ा इंफॉर्मेशन है क्योंकि बिहार में ऐसी घटनाएं बार बार घटते रहती है। उन घटनाओं को दोबारा ना हो, उन घटनाओं को दोबारा ना उत्पन्न होने दे, इनके लिए बिहार सरकार एक और बात बताई है। लिखा है कि कदाचार में पकड़े गए तो होगी कार्रवाई। अगर आप किसी भी तरह का कदाचार में पकड़े जाइएगा तो कार्रवाई भी होगा। अगर अभ्यर्थी किसी तरह के कदाचार में पकड़े जाएंगे तो परीक्षा निष्कासित किए जाने के अलावा आयोग की परीक्षा की वंचित कर दिया जाएगा। लीजिए, अगर आप परीक्षा केंद्र में किसी प्रकार की, है ना, कदाचार में पकड़े जाते हैं तो परीक्षा केंद्र से आपको निष्कासित कर दिया जाएगा, साथ ही साथ आगे की परीक्षा भी आप नहीं दे पाइएगा।
बताया है कि सभी जिलाधिकारी भी अपने स्तर से सभी केंद्रों पर एक बार बेहतर तरीके से जानकारी प्राप्त कर ले। किसी तरह की आपत्ति होने पर परीक्षा केंद्र के अलावा, है ना, केंद्र में बदलाव किया जाएगा ताकि बाद में किसी तरह की परेशानी ना हो। यानी किसी प्रकार का मान लीजिए सेंटर पर कोई दिक्कत परेशानी है तो सेंटर को बाद में क्या कर दिया जाएगा, चेंज कर दिया जाएगा। ये जानकारी जिला अधिकारी को सौंप दिया गया है। तो मेरे दोस्त आप लोग एक घंटा पहले पहुंच जाइएगा, है ना। एडमिट कार्ड आज से डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है, इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को दे दिया हूं। जल्दी जल्दी से जाइए, अपना अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कीजिए। Thank you guys, bye bye. आपका एग्जाम अच्छा बीते।